नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9SPIRITUAL, आपके साथ मैं हूं रीना। आज तक आपने बहुत गणेश मंदिर देखे होंगे, सुने होंगे। क्या आपने सुना है कि आतंक के साए में भी एक गणेश जी का एकदंत दुर्लभ प्रतिमा वाला मंदिर है? आइए आज हम आपको उसके बारे में बताते हैं। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित दंतेवाड़ा क्षेत्र में हजारों फीट की ऊंचाई पहाड़ी पर एक प्राचीन गणेश जी की प्रतिमा स्थापित है। डोलकल की पहाड़ियों पर स्थापित छह फुट ऊंची 21 बाय 2 फीट चौड़ी ग्रेनाइट पत्थर से निर्मित यह प्रतिमा 3000 फीट की ऊंचाई पर स्थापित है। गणेश जी की प्रतिमा सैकड़ों साल पुरानी है। इस अद्भुत प्रतिमा को नागवंशीय राजाओं द्वारा स्थापित किया गया था। इस भव्य मूर्ति को लेकर आज भी रहस्य बना हुआ है। वास्तुकला के दृष्टि से देखा जाए तो यह मूर्ति कलात्मकता का प्रतीक है। गणपति जी की इस प्रतिमा के ऊपरी दाएं हाथ में फरसा, ऊपरी बाएं हाथ में टूटा हुआ एक दंत, नीचे दाएं हाथ में अभय मुद्रा में अक्षमाला धारण किए हुए है। वहीं मूर्ति के नीचे बाएं हाथ में मोदक धारण किया हुआ है। यह रहस्य अद्भुत प्रतिमा एक आयुध के रूप में विराजित है। पुरातत्वविदों का कहना है कि ऐसी प्रतिमा पूरे बस्तर क्षेत्र में कहीं नहीं देखी जाती है। क्षेत्र में यह प्रथा प्रचलित है कि भगवान गणेश और परशुराम का युद्ध इसी शिखर पर हुआ था। दक्षिण बस्तर में भागोमी आदिवासी परिवार अपनी उत्पत्ति डोलकट्टा की महिला पुजारी से मानते हैं। इस युद्ध के दौरान भगवान गणेश के एक दांत टूट गया है। इस घटना की याद में ही छिंदक नागवंशी राजाओं ने शिखर पर गणेश की प्रतिमा स्थापित की थी। चूंकि परशुराम के फरसे से गणेश जी का दांत टूटा था, इसलिए पहाड़ी के शिखर के नीचे के गांव में नाम pharshpal रखा गया है। पुरातत्वविदों के अनुसार डोलकल शिखर पर स्थापित दुर्लभ गणेश जी की प्रतिमा ग्यारहवीं शताब्दी की बताई जाती है। यह प्रतिमा ललितासन मुद्रा में विराजमान थी। पुरातत्वविदों के मुताबिक इस विशाल प्रतिमा को दंतेवाड़ा क्षेत्र के रक्षक के रूप में पहाड़ी की चोटी पर स्थापित किया गया होगा। गणेश जी के आयुध के रूप में फरसा इसकी पुष्टि करता है। यही कारण है कि उन्हें नागवंशी शासकों ने इतनी ऊंची पहाड़ी पर स्थापित किया था। नागवंशी शासकों ने इस मूर्ति के निर्माण करते समय एक चिन्ह अवश्य मूर्ति पर अंकित कर दिया है। गणेश जी के उदर पर नाग का अंकन। गणेश जी अपना संतुलन बनाए रखे, इसलिए शिल्पकार ने उन्हें जनेऊ में संकल्प का उपयोग किया है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट कर कर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे आने वाले वीडियोस के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।